दोस्तों, अगर आप एक टीचर हैं और आप पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाना सीखना चाहते हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको Step by Step गाइड करूंगा कि आप अपने स्टूडेंट को ज्योग्राफी पढ़ाने के लिए एनिमेटेड मैप पावर पॉइंट में कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Creator Classroom। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आपको क्या करना है, यानी कि सबसे पहले आपको मैप का इमेज डाउनलोड करनी है। उसके बाद दोस्तों आपको स्क्रिप्ट तैयार कर लेनी है। स्क्रिप्ट तैयार करने के बाद उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, अपने चैनल के लिए कुछ इस तरह का थीम बना लेनी है, ठीक है। इस तरह की चीज़ें बन जाने के बाद अब दोस्तों आप इसमें जो भी पढ़ाना चाहें, जो भी कंटेंट बनाना चाहें, आप इसके अंदर बना सकते हैं, ठीक है। अब करना कैसे है वो जानते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे जो है इमेज को इंसर्ट करेंगे। उसके लिए इंसर्ट पे क्लिक करेंगे और पिक्चर पे क्लिक करेंगे, दिस पीसी या दिस डिवाइस सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से डेस्कटॉप सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि दोस्तों हमारा जो इमेज है वो डेस्कटॉप के ऊपर है, तो यहाँ से डेस्कटॉप सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ से दोस्तों सबसे पहले हम लोग इंडिया का जो मैप है इसे सेलेक्ट करके यहाँ पे इंसर्ट करवा देंगे, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से इंसर्ट हो जाएगा। और इसमें देखिए कलर था, लेकिन यहाँ पे ये बिल्कुल ब्लैक हो गया है, कोई बात नहीं है। अभी दोस्तों यहाँ पे ये कुछ इस तरह से आ रहा है। ग्राफिक फील में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों आप इसमें जैसा भी फिल करवाना चाहें वैसा कलर आप इसमें फिल करवा सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं वाइट कलर फिल कर देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले आप इस इमेज को इंसर्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको ग्राफिक फॉर्मेट में जाना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ग्राफिक फिल में जा करके जो भी कलर फिल करवाना चाहें वो कलर आप इसमें फिल करवा देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से ग्राफिक आउटलाइन में जाना है। अगर आपको इसका आउटलाइन का कलर चेंज करना है तो आप यहाँ से इसका आउटलाइन का कलर चेंज कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप इसके आउटलाइन की, अगर आप इसके आउटलाइन की विड्थ को बढ़ाना चाहते हैं, इसकी मोटाई को बढ़ाना चाहते हैं, तो ग्राफिक आउटलाइन में जा कर के विड्थ में जाएंगे। विड्थ में जाने के बाद दोस्तों आप यहाँ से इसकी विड्थ को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से बढ़ा लेते हैं और देन दोस्तों आप इसे जहाँ भी रखना चाहें आप इस तरह से रख लेंगे। और उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा ग्रुप का, आप ग्रुप में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों आप इसे कर देंगे अनग्रुप।
जैसे दोस्तों आप अनग्रुप करेंगे तो यहाँ पे यस और नो पूछेगा, तो आप यहाँ से यस कर देंगे तो ये आराम से जो है अनग्रुप हो जाएगा, ठीक है। फिर दोस्तों आप साइड में क्लिक करेंगे, उसके बाद दोस्तों ये जो हमारा बैकग्राउंड है इसे सेलेक्ट करेंगे और इसे कर देंगे यहाँ से डिलीट, ठीक है। बाकी दोस्तों यहाँ पे कुछ चीज़ें आ गई है, अगर आप अगर आपको ये चीज़ें नहीं चाहिए तो आप इसे सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से डिलीट बटन पे क्लिक करके इसे कर देंगे डिलीट। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये भी चीज़ें नहीं चाहिए तो इसे मैं सेलेक्ट करके कर दूंगा डिलीट, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे ये जो हमारा मैप आ गया है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करूँगा, ठीक है, सभी को एक साथ सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद दोस्तों मैं होम टैब में जाऊँगा और यहाँ से दोस्तों मैं फॉन्ट कलर चेंज कर दूँगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं फॉन्ट कलर कुछ इस तरह से रख लेता हूँ, जैसा रखना चाहें आप वैसा रख सकते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे जो है सभी का नाम कुछ इस तरह से आ गया है, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से जैसा रखना चाहें आप रख सकते हैं। फिर दोस्तों आप क्या करेंगे, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल जी से इसका ग्रुप बना लेंगे, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आपका ये एक मैप जो है बन गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो भी लिखना चाहें आप यहाँ से text box लेकर के लिख सकते हैं, ठीक है। ठीक है, अगर आपको टेक्स्ट को एनिमेट कराना है तो आप यहाँ पे टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से एनिमेशन में जाएंगे और इसमें दोस्तों वाइप एनिमेशन अप्लाई कर देंगे, ठीक है। इफेक्ट में जाएंगे, इफेक्ट में जाने के बाद दोस्तों फ्रॉम लेफ्ट अप्लाई कर देंगे। उसके बाद यहाँ से एनिमेशन पेंटर ओपन कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमने जो एनिमेशन लगाया है यहाँ पे ये दिख जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इफेक्ट ऑप्शन आ जाएगा, क्योंकि दोस्तों हमें जो है इसमें थोड़ा सा इफेक्ट ऐड करनी है। इफेक्ट क्या है, यहाँ पे सबसे पहले तो एनिमेटेड टेक्स्ट, यानी कि टेक्स्ट को किस तरह से एनिमेट करवाना है। तो दोस्तों मैं चाहता हूँ वर्ड बाय वर्ड टाइप होकर के आए, तो यहाँ पे मैं वर्ड बाय वर्ड सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं डिले परसेंटेज एट जीरो एटी कर देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों टेक्स्ट एनिमेशन में जाना है और यहाँ पे as one object, as one object, यानी कि ये ऐसा एनिमेट हो रहा है जैसे लग रहा है कि ये पूरा का पूरा जो है एक ही ऑब्जेक्ट है और ये क्या हो रहा है कि एक ही साथ जो है स्लाइड के ऊपर आ रहा है। तो दोस्तों हम ऐसा नहीं चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे ये जो है बाय फर्स्ट सेंटेंस पैराग्राफ, ठीक है, फर्स्ट लेवल पैराग्राफ के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे चीज़ें आए, तो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ से आपको ये दूसरा वाला, सॉरी पहला, दूसरा, तीसरा ऑप्शन सेलेक्ट कर लेनी है और देन दोस्तों आपको ओके कर देनी है।
अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो है कुछ इस तरह से एनिमेट होकर के आ रहा है, ठीक है। इस तरह से कर लेंगे। देन दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, इस text box के ऊपर क्लिक करेंगे और text box के ऊपर क्लिक करने के बाद वापस से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो एनिमेशन लगे हुए हैं, ठीक है, यहाँ पे ये दिख जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको ये ड्रॉप डाउन दिख रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। देन दोस्तों आपको इफेक्ट वाले ऑप्शन में जाना है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ से आ, ये जो है आफ्टर एनिमेशन, ठीक है, आफ्टर एनिमेशन में जाना है, यहाँ पे क्लिक कर लेना है। और यहाँ से आपको क्या करना है, मोर कलर में जाना है। मोर कलर में जाने के बाद कस्टम में जा करके इसे थोड़ा सा ग्रे कर देंगे, ठीक है। इसकी, इसको ग्रे स्केल थोड़ा सा कम करके ओके कर देंगे और उसके बाद ओके कर देंगे। इससे क्या होगा कि पहला लाइन यहाँ पे कुछ इस तरह से लिखाएगा, लेकिन दूसरा लाइन यहाँ पे जैसे टाइप होगा तो पहला लाइन क्या होगा कि हमारा जो है ग्रे हो जाएगा। देखिए उतना हो गया, अब वो ग्रे हो गया और उसके बाद यहाँ पे चीज़ें कुछ इस तरह से चल रही है, ठीक है। तो आपको टेक्स्ट में कैसे एनिमेशन लगाना है, क्या लगाना है, वो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब दोस्तों इसके चौहद्दी के बारे में अगर कुछ बताना है, इसके इतिहास के बारे में, तो इस तरह से बता सकते हैं। पहले तो क्या करता हूँ, इन सभी को सेलेक्ट करके कंट्रोल जी से इसका ग्रुप बना लेता हूँ और इसकी साइज़ को थोड़ा सा मैं बढ़ा लेता हूँ और इसको यहाँ पे मैं रख लेता हूँ, ठीक है। आप चाहें तो इसको इस तरफ भी रख सकते हैं, ठीक है। इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अल्ट टैब प्रेस करके और यहाँ से दोस्तों मैं इसके इतिहास के बारे में चीज़ों को सेलेक्ट करूँगा, कॉपी करूँगा, अल्ट टैब प्रेस करके PPT में जाऊँगा और यहाँ पे दोस्तों मैं एक text box सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। कुछ इस तरह से एक text box लूँगा और कंट्रोल भी प्रेस करके इसके अंदर ये चीज़ें पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। फिर दोस्तों मैं ऊपर वाले स्लाइड में जाऊँगा, यहाँ से दोस्तों ये जो text box है इसे मैं सेलेक्ट करूँगा और देन दोस्तों यहाँ से मैं फॉर्मेट पेंटर, ठीक है, यहाँ से फॉर्मेट पेंटर के ऊपर क्लिक करूँगा। उसके बाद नीचे वाली स्लाइड में आऊँगा और यहाँ पे दोस्तों यही वाली फॉर्मेटिंग अप्लाई कर दूंगा, इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा तो सेम फॉर्मेटिंग इसमें हो जाएगी, ठीक है, बिल्कुल सेम टू सेम। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, यानी कि ऊपर वाली स्लाइड में जाऊँगा, यहाँ से दोस्तों मैं इस text box के ऊपर क्लिक करूँगा, इसे सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद दोस्तों मैं एनिमेशन वाले ऑप्शन में जाऊँगा और यहाँ से दोस्तों मैं चाहता हूँ कि इसमें जिस तरह का एनिमेशन लगा हुआ है सेम यही एनिमेशन नीचे वाली स्लाइड में भी लग जाए। तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से एनिमेशन पेंटर कॉपी करेंगे, ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करके एनिमेशन पेंटर कॉपी करेंगे। देन दोस्तों नीचे आएंगे और देन दोस्तों इसके ऊपर क्लिक करके सेम एनिमेशन अप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों इसमें एनिमेशन लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमारा दो स्लाइड बन गया। अब दोस्तों हमें क्या करना है, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और डुप्लीकेट स्लाइड बना लेनी है। डुप्लीकेट स्लाइड बन जाने के बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा इस स्लाइड को जूम इन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और यहाँ से ग्रुप में जा कर के अनग्रुप कर देना है, ठीक है। अनग्रुप करने के बाद अब हमें क्या करना है, बाकी स्टेट को यहाँ से बाहर कर देना है।
ठीक है। या तो दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इस स्लाइड में आएंगे, ऊपर वाली स्लाइड में, ठीक है, ऊपर वाली स्लाइड में आएंगे, इंसर्ट में जाएंगे, पिक्चर में जाएंगे, दिस डिवाइस में जाएंगे और उसके बाद डेस्कटॉप पे जाएंगे और यहाँ से दोस्तों ये जो बिहार वाला हमारा इमेज है जिसे हमने डाउनलोड किया है, इसे मैं यहाँ से सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं इंसर्ट कर दूँगा, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, यहाँ पे पहले तो स्लाइड को थोड़ा सा और जूम इन कर लेता हूँ और इस इमेज को दोस्तों यहाँ पे मैं रख लेता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे साइड में रख लेंगे। साइड में रखने के बाद जिस तरह से हमने इसकी फॉर्मेटिंग की थी ऊपर वाले इमेज की, उसी तरह से दोस्तों इसे भी फॉर्मेटिंग कर लेंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, ग्राफिक फॉर्मेट में जाना है, यहाँ से ग्राफिक फिल में जाना है और यहाँ से दोस्तों मैं इसका कलर थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ से मैं इसका कलर कुछ इस तरह का ऑरेंज कर लेता हूँ, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर राइट क्लिक करूँगा, ग्रुप में जाऊँगा और यहाँ से अनग्रुप कर दूँगा, ठीक है। और यहाँ पे कुछ इस तरह का आएगा, यस कर दूंगा, ठीक है। तो ये अनग्रुप हो जाएगा और फिर दोस्तों मैं साइड में क्लिक कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों ये जो हमारा बैकग्राउंड है इसे मैं सेलेक्ट करूंगा और इसे दोस्तों मैं डिलीट बटन से डिलीट कर दूंगा, ठीक है। इसका काम नहीं है, इसे मैं सेलेक्ट करता हूं और इसे दोस्तों मैं यहाँ से सेलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों इन सभी को एक साथ सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे जो आपने, यहाँ पे दोस्तों आपने जो चीज़ें लगाई है बस इसी को आपको सेलेक्ट कर लेनी है कुछ इस तरह से। और उसके बाद दोस्तों आप इसे जहाँ भी रखना चाहें आप इस तरह से रख सकते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं, ये सेलेक्ट ना हो इसके लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो इन चीज़ों को सेलेक्ट करके पहले तो इसे साइड में रख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये जगह बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करेंगे और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, कंट्रोल जी से इसका ग्रुप बना लेंगे, ठीक है। ये बन गया। चलिए इसे हमने यहाँ पे कर दिया है, ठीक। और उसके बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, जैसा कि यहाँ पे हमने किया है, ठीक है, इसका डुप्लीकेट अब हमें बनाना होगा। तो इसे पहले मैं डिलीट कर देता हूँ क्योंकि ये चीज़ें हमें पहले ही करनी चाहिए थी, ठीक है। इस पर मैं राइट क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मैं डुप्लीकेट स्लाइड में जाता हूँ, इसका डुप्लीकेट हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे ये जो इमेज है, ठीक है, ये जो बिहार का इमेज है, इसे मैं क्या करूँगा, स्लाइड के बाहर भेज दूंगा, ठीक है। इसे मैं स्लाइड के बाहर भेज दूंगा और ये वाला जो बिहार का इमेज है इसे मैं यहाँ पे ला करके रख दूंगा, ठीक है। और इसे जहाँ भी रखना चाहें, जैसा भी रखना चाहें आप इस तरह से रख देंगे।
और यहाँ से मैं फिट टू स्लाइड कर लेता हूँ। पहले स्लाइड में ये इसे इंसर्ट करना है पहले स्लाइड में, लेकिन इसको ले करके आना है किसमें, दूसरे स्लाइड में, ठीक है। ये चीज़ें करनी है। अगर दोस्तों आपको इसमें से स्टेट को दिखाना है, यानी कि इसमें जितने भी स्टेट हैं उसको दिखाना है, तो आप क्या करेंगे, यहाँ से पहले तो इस इमेज को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। इस इमेज को आप पहले सेलेक्ट करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे, देन दोस्तों आप इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और ग्रुप में जाएंगे और यहाँ से पहले तो अनग्रुप कर देंगे, कुछ इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे साइड में जो भी चीज़ें हैं आप इसे डिलीट कर देंगे। फिर दोस्तों इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, पूरे जो है पूरे इमेज को सेलेक्ट करेंगे और देन दोस्तों आप होम टैब में जाएंगे और यहाँ से फॉन्ट कलर इसका चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे जो भी स्टेट का नाम है वो यहाँ पे हाईलाइट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप इसके बारे में जो भी चीज़ें लिखना चाहें, ठीक है, इसके स्टेट के बारे में, इसके इतिहास के बारे में, तो अल्ट टैब प्रेस करके यहाँ पे जाएंगे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से इसे सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ से इसे कॉपी करेंगे और देन दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पेस्ट में जाएंगे और यहाँ से ए वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके सभी चीज़ों को पेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि इसमें ज़्यादा हो गया तो आप क्या कर सकते हैं, बाकी चीज़ों को सेलेक्ट करके कंट्रोल एक्स प्रेस करके इसे डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जितनी चीज़ें लिखने की ज़रूरत है, जितनी चीज़ें हम एक्सप्लेन करना चाहते हैं सिर्फ वही रहेगा, ठीक है। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, कंट्रोल एंटर कर देता हूँ, तो यहाँ पे कुछ इस तरह से आ जाएगी। तो इस तरह से हम ये कर लेंगे, ठीक है। थोड़ा थोड़ा कंटेंट रखेंगे। अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से डुप्लीकेट बना लेंगे, ठीक है। इसी स्लाइड का डुप्लीकेट बनाएंगे। अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, ये जो हमने टेक्स्ट लिखा है, ठीक है, इसे पहले चेंज कर लेते हैं। तो दोस्तों अभी हमने जो है कंटेंट को कट किया था, इसमें बहुत ज़्यादा हो गया तो इसे हमने कट किया था। तो दोस्तों उसे ही हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करता हूँ और पेस्ट में जा करके यहाँ से मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये कंटेंट चेंज हो गया। अब दोस्तों मैं क्या चाहता हूँ कि यहाँ पे थोड़ा सा एनिमेट हो, ठीक है। तो यहाँ से मैं थोड़ा सा क्या करूँगा, स्लाइड को, ओ सॉरी ज़्यादा जूम इन हो गया, थोड़ा सा स्लाइड को मैं जूम इन कर लूँगा कुछ इस तरह से। और उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, ये जो हमारा text box है इसे मैं सेलेक्ट करके जो है पकड़ के थोड़ा सा पहले नीचे रख लेता हूँ और ये जो भी मैप है इसे मैं सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। सभी पूरे मतलब पूरे इमेज को एक साथ सेलेक्ट करता हूँ और उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, इन सभी को पकड़ के एक साइड में रख लूँगा, ठीक है, कुछ इस तरह से। और यहाँ पे देखिए कुछ ज़्यादा ही हो गया, कंट्रोल जेड करते हैं। बिल्कुल ऐसा सेलेक्ट करना है कि सिर्फ जो है इतना ही सेलेक्ट हो, देखिए इतना ही सेलेक्ट हो। और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इनको पकड़ के साइड में रख लेंगे इस तरफ, ठीक है। और फिर दोस्तों ये जो हमारा text box है इसे हम लोग कर देंगे इस तरफ।
इतना आपको समझ में आ गया, तो ये हो गया हमारा। तो इस तरह से दोस्तों आपको जो है कंटिन्यू करते जाना है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये जो ऊपर में ये जो बिहार का मैप है इसे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से इसे कॉपी करेंगे और पहले तो इसके ऊपर वाले मैप में जा कर के इसे पेस्ट कर देंगे, ठीक है, ऊपर वाले मैप में, और इसे हम लोग रख देते हैं साइड में, ठीक है, इसको रख देंगे। और देन दोस्तों इसे यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ नीचे वाले मैप में आकर के इसे पहले तो यहाँ पे पेस्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ से पकड़ के इसे साइड में ला लेंगे, ठीक है। चलिए अब दोस्तों इस तरह से आपका ये जो है स्लाइड बन जाएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे जो भी लिखना चाहें आप लिख सकते हैं, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ये वाला। तो दोस्तों इस तरह से हम लोग जो है ये PPT बना सकते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, किसी एक स्लाइड के ऊपर क्लिक करेंगे, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करेंगे। ऑल सेलेक्ट करने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, ट्रांजैक्शन में जाएंगे और इसमें दोस्तों मोर्फ ट्रांजैक्शन अप्लाई कर देंगे। देखिए दोस्तों मैंने आपको बताया कि अगर आप पुराने वर्जन में आप ये सारी चीज़ें बनाते हैं, जैसे कि MS PowerPoint 2007 या 2010 या 13 या 16 में बनाते हैं, तो दोस्तों उसमें जो है ये मॉर्फ ट्रांजैक्शन नहीं होता है। अगर ये नहीं होगा तो दोस्तों आपको जो है ये सारी चीज़ें तो बन जाएगी, लेकिन दोस्तों आपको वो वाला एनिमेशन देखने को नहीं मिलेगा जो आपको इसमें देखने को मिलेगा, ठीक है। बाकी ये सारी चीज़ें सेम टू सेम डिजाइन हो जाएगा पुराने वाले में, लेकिन नए वाले की तरह आपको ये जो है मॉर्फ ट्रांजैक्शन देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि इसमें आप एनिमेशन नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए अब दोस्तों ये हमारा बन चुका है। अब मैं स्लाइड शो पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं फ्रॉम बिगिनिंग पे क्लिक करके इसे प्ले करता हूँ। तो ये दोस्तों हमारा जो है कुछ इस तरह का स्लाइड बना हुआ है, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग यहाँ पे एंटर की प्रेस करके चीज़ों को एक्सप्लेन करना शुरू करते हैं। जैसे मैंने एंटर की प्रेस किया तो यहाँ पे ये बिहार जो है ये हाईलाइट हो गया, मतलब इसका कलर चेंज हो गया। तो इस तरह से आप यहाँ पे मैप के ऊपर बिहार को फोकस कर सकते हैं, चीज़ों को दिखा सकते हैं कि ये है हमारा बिहार, ठीक है। फिर दोस्तों हम लोग एंटर की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें यहाँ से हाइड हो गया और यहाँ पे ये बिहार सिर्फ रह गया, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। फिर दोस्तों यहाँ पे एंटर की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये चीज़ें एक एक करके आना शुरू हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे एंटर की प्रेस करेंगे तो पहला वाला जो लाइन है हमारा वो हाइड हो जाएगा और बाकी लाइनें जो है हमारा यहाँ पे आना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों Step-by-Step हम चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो स्लाइड बना है वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन बना है, बिल्कुल प्रोफेशनल लग रहा है, बिल्कुल साफ सुथरी बनी है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पे चीज़ों को बना सकते हैं। चलिए चलिए ये हो गया। अब दोस्तों मैं नेक्स्ट स्लाइड में जाता हूँ। जैसे मैं एंटर की प्रेस करूँगा तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह से आ गया, ठीक है। ये उतने अच्छे से एनिमेट नहीं हो रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे इसे ग्रुप कर दिया था, ठीक है, इसलिए यहाँ पे ये मॉर्फ ट्रांजेक्शन जो है उतने अच्छे से काम नहीं कर रहा है। ये देखिए यहाँ पे जितने अच्छे से काम किया उतने अच्छे से वो नहीं कर रहा है, ठीक है। तो मॉर्फ ट्रांजेक्शन को ये देखिए यहाँ पे ये मॉर्फ ट्रांजेक्शन अच्छे से यूज हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे चीज़ें हो रही है। ये देखिए कितने अच्छे से एनिमेट हो रही है चीज़ें, ये देखिए हो रहा है ना। तो दोस्तों ये जो है मॉर्फ ट्रांजेक्शन के कारण हो रहा है। आप इस तरह से जो है मॉर्फ ट्रांजेक्शन अप्लाई करके जो है इस तरह से चीज़ों को एनिमेट करवा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, अलग से एनिमेशन लगा सकता हूँ, जैसे वाइप एनिमेशन लगा दिया तो ये इस तरह से होगा। आप चाहें तो इसमें वाइप एनिमेशन ना लगा करके यहाँ पे क्लिक करें और उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप इसमें जो है फिल कलर एनिमेशन लगा सकते हैं, तो इसका कलर चेंज हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं इसमें ये कलर फिल करवा देता हूँ तो ये हो जाएगा। फिर इसे मैं सेलेक्ट करूँगा, फिर यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं फिल कलर एनिमेशन इसमें अप्लाई कर दूँगा तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। इसका कलर जो भी रखना चाहें आप यहाँ से रख सकते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग चीज़ों को आप जो है अलग-अलग तरीके से एनिमेट करवा सकते हैं। यहाँ से मैं इसमें अलग कलर फिल करवा देता हूँ। ये देखिए इस मैप को मैं सेलेक्ट करूँगा और इसमें भी दोस्तों मैं फिल कलर एनिमेशन अप्लाई कर देता हूँ और यहाँ पे इफेक्ट में जा कर के इसमें कोई कलर डाल देता हूँ। देखिए ये हमने कर दिया है और यहाँ पे एनिमेशन पेन सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए सभी में ऑन क्लिक है तो मैं किसी एक के ऊपर क्लिक करूँगा, शिफ्ट को प्रेस करके यहाँ पे दूसरे एनिमेशन के ऊपर क्लिक कर दूंगा, यानी कि नीचे वाले एनिमेशन, पहले वाले एनिमेशन के ऊपर क्लिक करेंगे और फिर शिफ्ट को प्रेस करके नीचे वाले एनिमेशन के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे इस तरह से सभी एनिमेशन एक साथ सेलेक्ट हो जाएंगे और देन दोस्तों यहाँ पे आफ्टर प्रीवियस अप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से भी चीज़ों को कर सकते हैं। चलिए इसे आप सेलेक्ट करेंगे और इसमें भी दोस्तों आप चाहें तो फिल कलर एनिमेशन अप्लाई कर सकते हैं, या तो आप यहाँ से टीटर या ग्रो श्रिंक एनिमेशन अप्लाई कर सकते हैं। ये कुछ इस तरह से होकर के आएगा और यहाँ से आप कर दीजिए विथ प्रीवियस। चलिए तो दोस्तों इस तरह से आप जो है इसे बना सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको स्लाइड शो में जाकर के इसे स्लाइड को प्ले करना है और इस तरह से आपका ये बन जाएगा। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं कि हमारा जो है नीट एंड क्लीन PPT बन चुका है। अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एंटर की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये जो है हमारा बिहार हाईलाइट हो जाएगा, ये नहीं कि उसमें से फिल एनिमेशन अप्लाई किया हुआ है इसलिए यहाँ पे दोस्तों इसका कलर चेंज हो रहा है, ठीक है। और ये चीज़ें दोस्तों आप जो है बाकी जो है और जगह पे ये एनिमेशन अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि फिल कलर एनिमेशन बाकी और जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ती है वहाँ वहाँ दोस्तों आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। ओके, चलिए अब दोस्तों यहाँ पे मैं एंटर की प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं ये एनिमेट होकर के यहाँ पे चीज़ें आ रही है।
ठीक है, यहाँ पे ये बिहार आ गया। अब बिहार के बारे में एक्सप्लेन करना है तो यहाँ पे दोस्तों मैं एंटर की प्रेस करूँगा और इस तरह से यहाँ पे चीज़ें आती जाएगी। इसे दोस्तों हम लोग एक्सप्लेन करते जाएंगे। ठीक है दोस्तों, हो सकता है कि जब आप फर्स्ट टाइम चीज़ों को बनाएंगे, फर्स्ट टाइम दोस्तों जब आप चीज़ों को करेंगे तो थोड़ा सा मुश्किलें हो सकती है, लेकिन दोस्तों अगर आप इसमें प्रैक्टिस करेंगे, थोड़ा सा मेहनत करेंगे तो दोस्तों आप इस तरह का जो है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाने में बिल्कुल सक्षम हो जाएंगे। ठीक है, देखिए इस तरह से हम जो है चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हैं, इस तरह से अपने स्टूडेंट को पढ़ा सकते हैं। ठीक है, सारी चीज़ें यहाँ पे ये आता जाएगा, एक्सप्लेन करते जाएंगे और इस तरह से होता जाएगा। चलिए एंटर की प्रेस करते हैं और यहाँ पे देखिए स्लाइड कैसे चेंज होता है। ये देखिए कैसे बिल्कुल एकदम मॉर्फ ट्रांजैक्शन होकर के आया। ठीक है, बाकी यहाँ पे जैसे मैं एंटर की प्रेस करूँगा तो यहाँ पे चीज़ें आती जाएगी। ठीक है, इसके बारे में यहाँ पे आता जाएगा। एंटर की प्रेस करते जाएंगे, लाइन बाय लाइन चीज़ें आती जाएगी। इसे दोस्तों हम लोग एक्सप्लेन करते जाएंगे। ठीक है, फिर दोस्तों को यहाँ पे देखिए एंटर की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे जो है इसके जो भी चौहद्दी है, इनके बाकी जो पड़ोसी राज्य हैं वो इस तरह से कलरफुल हो जाएगा और इस तरह से यहाँ पे चीज़ें अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं कि किस तरह से आपको क्या करना है। और यहाँ पे दोस्तों हमने फिल कलर एनिमेशन का यूज करके ये सारी चीज़ें किया हुआ है। तो दोस्तों आई होप कि आज की इस वीडियो में मैंने आपको जो भी चीज़ें बताया है, सिखाया है, समझाया है, आपको पसंद आया होगा। बाकी और इसे डिटेल में अगर आपको सीखना है तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों आने वाले दिनों में मैं दो चार वीडियो और बनाने वाला हूँ कि आप इसको और किन किन तरीकों से एनिमेट करवा सकते हैं, किस तरह से आप जो है इस तरह का प्रेजेंटेशन और अच्छे से बना सकते हैं। ठीक है।